हेलो क्लास, ये हमारा थर्ड यूनिट का थर्ड चैप्टर है which is E-publishing. तो सबसे पहले जानेंगे E-publishing के बारे में कि ये होता क्या है। E-publishing तक जाने के लिए हमने पहले क्या है उसमें के जो वर्ड्स हैं उनको अलग-अलग करके उनके मीनिंग्स देखने पड़ेंगे। E-publishing, तो E stands for electronic and publishing का क्या मतलब होता है? Publishing is the process of production and dissemination of literature और इंफॉर्मेशन। Publishing का क्या मतलब क्या है? ये एक प्रोसेस है, यानी एक पूरा एक तरीका है कि किस तरह से हम हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है या जो लिटरेचर है उसको हम प्रोड्यूस करते हैं, यानी एक फॉर्म में आ, आ, उसको प्रिंट करके या डिजिटल फॉर्म में किस तरीके से लोगों तक डिसेमिनेट करने का मतलब कैसे पहुंचाते हैं, वो पूरा जो प्रोसेस होता है उसको हम Publishing कहते हैं। It is the activity of making information available to general public. ये एक ऐसा तरीका है जिसके थ्रू हम जो जनरल लोग हैं यानी पब्लिक जो है उस तक हम किसी तरह की इन्फॉर्मेशन को पहुंचा सकते हैं। तो ये है Publishing का मतलब। अब E-publishing क्या होता है? E stands for electronic, मैंने अभी कहा आपको electronic publishing also refers to as E-publishing, short में हम उसको E-publishing कह देते हैं। इसी को ऑनलाइन Publishing भी कहते हैं। और it include the digital publication of e book. अब जितने भी डिजिटल फॉर्म में चीज़ों को अवेलेबल करवाया जाता है वो सब E-publishing का ही हिस्सा है। चाहे आप ई बुक्स कह लीजिए या डिजिटल मैगजीन्स कह लीजिए, जर्नल्स कह लीजिए, जो भी आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मिलती हैं वो सब इसी का पार्ट है। It is simply the new way of publishing literature but not in print form. अब ये क्या है? ये भी लिटरेचर को यानी किसी साहित्य को पब्लिश करने का, लोगों तक पहुंचाने का एक माध्यम ही है, लेकिन ये प्रिंट में नहीं है। ठीक है। अब इसमें जो ये हमारे पास एक वर्ड है E-publishing, जब हम E-publishing को ओपन करेंगे तो इसकी कितनी लेयर्स निकलती हैं वो देखिए, किन किन चीज़ों से, किन किन कंपोनेंट से मिलकर E-publishing बनता है। इसमें क्या आएगा? इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी, एक टेक्नोलॉजी की ज़रूरत तो है हमें जो हम यूज़ करेंगे। दूसरा कंप्यूटर टेक्नोलॉजी, फिर कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और Publishing. इन सबको जब हम एक साथ जोड़ देंगे तो क्या मिलता है हमको, जो रिज़ल्ट होगा वो होगा E-publishing. यानी हमें हार्डवेयर की भी रिक्वायरमेंट होगी, उस हार्डवेयर में हमें एक अलग टेक्नोलॉजी भी चाहिए होगी जो इलेक्ट्रॉनिक मीडियम में चलेगी, और हमें कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी चाहिए जिससे एक से हम दूसरे, एक यूज़र से दूसरे यूज़र को या एक कंप्यूटर से दूसरे को कनेक्ट कर सकेंगे। Publishing का मीडियम भी चाहिए होगा, यानी कि कोई ना कोई फॉर्मेट होगा जिसमें हम अपनी चीज़ों को एक प्रॉपर वे में दूसरे को प्रेजेंट करेंगे।
प्रेजेंट का मतलब है कि प्रोवाइड कराएंगे यूज़र को। E publishing is helpful in producing document containing text, यानी E publishing क्या है, अब इसमें क्या क्या है हमारे पास, जैसे जब प्रिंट मीडियम में हम किसी चीज़ को पब्लिश करते हैं तो उसमें इमेजेस आती हैं, ठीक है, हम लोग पिक्चर्स को प्रिंट कर सकते हैं, टेक्स्ट को लिख सकते हैं, अलग अलग तरह का कलरफुल बना सकते हैं और अट्रैक्टिव बना सकते हैं, लेकिन उसमें एनिमेशन नहीं डाल सकते हैं, उसमें हम आ, कोई वीडियो टेक्स्ट नहीं डाल सकते हैं, ऑडियो ऐड नहीं कर सकते हैं। तो इसमें क्या है, जो E publishing है इसमें बहुत सारे हमें अलग फीचर्स मिल जाते हैं जो प्रिंट में नहीं मिल सकते थे। जैसे कि एक बहुत फेमस चीज़ हम यूज़ करते हैं किंडल, जो कि अमेज़ोन का है, और इसमें हम क्या करते हैं, हम उन बुक्स को पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। उसमें भी जब आप स्लाइड करेंगे तो पेजेस टर्न होते हैं, उसमें एक ऐसा सीन क्रिएट किया जाता है कि आप अपने हैंड्स को मूव करेंगे, स्लाइड करेंगे तो वो पेज टर्न होके दूसरी साइड फ्लिप हो जाता है। तो ये एक वर्चुअल एक्सपीरियंस दिया जाता है कि आप किताब को अपने फ़ोन में पढ़ रहे हैं। अब इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है? ग्रोथ ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क, हमारे पास नेटवर्किंग की फैसिलिटी है तो हम ये चीज़, ये फैसिलिटी दे सकते हैं अपने यूज़र्स को। Development of information technology, sorry industry and development and use of computer technology. अब इतना ज़्यादा नेटवर्क वास्ट होते जा रहा है, टेक्नोलॉजी में भी ग्रोथ हो रही है, हमारे पास अलग तरह के मीडियम्स आ चुके हैं जिससे हम लोगों से कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारे पास उसको ऑनलाइन पब्लिश करने का भी तरीका मौजूद है, तो क्यों ना हम इसको यूज़ करें। बहुत सारे बेनिफिट्स हैं इसके। अब कैटेगरीज़ क्या हैं E publishing के, दो तरह की होती हैं। यहाँ पे ऑफलाइन का मतलब प्रिंट से नहीं है, E publishing में भी ऑफलाइन और ऑनलाइन का कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे ऑफलाइन का मतलब है कि जब आप वो content in offline publishing information is entirely pass to the user, ठीक है, यानी कि इन्फॉर्मेशन है और उसको आप एक फॉर्मेट में यूज़र को दे देंगे, या तो किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू उसने एक्सेस कर लिया या फिर उसको सीडी में दे दिया गया और एक ही बार में उसके पास हमेशा के लिए वो पहुंच गया, वो जब चाहे जैसे चाहे उसको यूज़ कर सकता है, जितनी बार भी चाहे यूज़ कर सकता है। That is offline की मतलब वो यूज़ तो एक पर्टिकुलर हार्डवेयर डिवाइस में होगा, ठीक है, डिजिटल फॉर्मेट में ही वो डिजिटल प्लेटफॉर्म पे ही चलेगा, लेकिन वो ऑफलाइन में उसके पास है, उसकी एक्सेस जब चाहे वो कर सकता है। दूसरा क्या है, ऑनलाइन, यानी ऑनलाइन E publishing में ये होता है कि वो जो भी मटेरियल हम दे रहे हैं, यानी जो भी हम कंटेंट प्रोवाइड करवा रहे हैं, उसकी पूरे का पूरा कंट्रोल किसके पास होता है, पब्लिशर के पास ही रहता है। इसमें आप उसको जितनी बार एक्सेस करना चाहेंगे आपको पेमेंट करना पड़ेगा और उसी पब्लिशर के वेबसाइट के थ्रू ही या जो भी उसने आपको प्लेटफॉर्म दिया उसी के थ्रू आप उसको एक्सेस कर पाएंगे, आप उसको ऑफलाइन में डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। अब काइंड्स ऑफ E publishing में क्या क्या आ जाएगा, ई जर्नल्स हैं, ई बुक्स हैं, या ई डेटाबेसेस हैं, या ई थीसिस एंड डिसर्टेशन जो हैं, ये सब के सब किस में है, ये ऑनलाइन E publishing यानी E publishing का ही एक तरीका है, ये यही सब इसके प्रकार हैं।
Kind of E-publishing में e books, these are electronic versions of books जो ऑनलाइन हमें अवेलेबल हैं। जर्नल्स, सीरियल प्रोडक्शंस हैं जो कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद आते रहती हैं। ई जाइन ये मैगज़ीन है, ठीक है, it is an e it is an email magazine which simply means an online magazine. E zine का मतलब ये पढ़ के कंफ्यूज नहीं होना है, ये ईमेल के थ्रू डिलीवर की जाती है, इसलिए इसका नाम ई जाइन है। जैसे कि यहाँ पे दो एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, एक है W W W dot India Today dot com और दूसरा है म्यूज़िक इंडिया डॉट कॉम। ये क्या है, ये भी ये ई जाइन्स ही हैं जिसको जो आपको ईमेल के थ्रू डिलीवर हो जाएंगे। आप जैसे कि आ, ये जो मैगज़ीन्स हैं ऑनलाइन, अगर मैंने इनको डिजिटली सब्सक्राइब करा हुआ है, डिजिटल सब्सक्रिप्शन यानी प्रिंट सब्सक्रिप्शन अलग हुआ और डिजिटल अलग हुआ। प्रिंट का मतलब है कि आपके घर पे डिलीवर होगी या आपके ऑफिस में डिलीवर होगी, और डिजिटल का मतलब है कि आपके ईमेल पे ये डिलीवर होगी, वहाँ पे आप इसको एक्सेस करके पढ़ सकते हैं। तो ये है ई जाइन। और ई टी डी यानी इलेक्ट्रॉनिक थीसिस एंड डेजर्टेशन, वो थीसिस और डेजर्टेशंस जो कि आपको एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं, जैसे कि शोध गंगा पे। एडवांटेजेस क्या हैं इसके? मेंटेनेंस ऑफ अपडेटेड इन्फॉर्मेशन। अब अगर प्रिंट में कोई वर्जन आया है, मान लीजिए कोई मैगज़ीन है मंथली है, तो जब अगर जनवरी का उसका एडिशन आ चुका है तो अब जो भी नई चीज़ें हो रही हैं आपको उसके बारे में पता चल रहा है, आप न्यूज़ देख रहे हैं, आप अपडेट्स ले रहे हैं, फीड्स देख रहे हैं, लेकिन अब उसके बाद की जनवरी के बाद की जब आपके पास फरवरी में दूसरा एडिशन आएगा तभी आपको बाकी जानकारी मिलेगी। और ये जो ऑनलाइन वाले में है इसमें क्या है कि ये हम ये लगातार अपडेट होता रहता है, इसको जितनी बार भी आप एक्सेस करेंगे आपको कुछ ना कुछ इसमें नया पढ़ने को मिलेगा। Publishing ऑन डिमांड, जैसी ही मार्केट की डिमांड होती है उसके अकॉर्डिंग अपना पब्लिकेशन थोड़ा सा चेंज कर देते हैं कि नई चीज़ें उसमें और ऐड कर लेते हैं। स्पीड यानी कि क्या नाम है, डिलीवरी फास्ट होती है इसमें, और चीज़ों में फ्लेक्सिबिलिटी है कि वो कुछ नया ऐड करना चाहें, कुछ हटाना चाहें तो वो कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन रिट्रीवल ऑन टाइम, जब आप आप चाहें आप इंफॉर्मेशन रिट्रीव कर सकते हैं। डिसएडवांटेजेस, अब हर चीज़ के कुछ फ़ायदे होंगे तो कुछ नुकसान भी तो होंगे, वो तो फॉर श्योर है। High initial cost, delay in publication and weak computer infrastructure. मतलब अगर आपके पास में अच्छा सिस्टम अवेलेबल नहीं है, आप ऑनलाइन एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, तो आप इसको इसकी सर्विसेज को अवेल नहीं कर पाएंगे। और अगर डिजिटल आपको इसको सब्सक्राइब करना है तो पेमेंट तो करना ही है आपको। और कई बारी प्रिंट से ज़्यादा और डिजिटल सब्सक्रिप्शंस महंगे पड़ते हैं। कई जगहों पे ऐसा नहीं है, डिजिटल वैसे ज़्यादा सस्ता ही पड़ता है, लेकिन कुछ ऐसी मैगजीन्स भी हैं जिनके डिजिटल सब्सक्रिप्शन महंगे पड़ते हैं। अब बुलेटिन बोर्ड क्या है? जैसे कि डिस्प्ले बोर्ड होता है, हाँ, अलग अलग ऑफिसेस में जहाँ पे कोई नई, जैसे हमारी लाइब्रेरी में डिस्प्ले बोर्ड का क्या मतलब है कि कोई नई मैगज़ीन आई है, कोई नया इन्फॉर्मेशन है, कोई सर्कुलर है, तो वहाँ पे पिन कर देते हैं ताकि वहाँ से जो भी गुजरे उसकी नज़र पड़े और उसको पढ़ ले। तो सेम वही चीज़ बुलेटिन बोर्ड में भी है।
It is a notice board intended for posting public message regarding advertisement. Advertisement कर सकते हैं, कोई नई अनाउंसमेंट कर सकते हैं, इवेंट के बारे में बता सकते हैं, कोई भी जानकारी दे सकते हैं। वो हो गया, क्या हो गया ये बुलेटिन बोर्ड। अब इसमें जब ई वर्ड ऐड हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक बुलेटिन बोर्ड, यानी सारी चीज़ें वही हैं लेकिन ये एक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म पे आ गया। Electronic version of a notice board, उसको हम ई बुलेटिन कहेंगे। Electronic bulletins is a bulletin board also known as forum. These are online communication system where one can share, request, discuss information about any subject. यानी कि यहाँ पे कोई एक किसी चीज़ के बारे में पोस्ट करता है तो बाकी सब भी उस पर रिप्लाई कर सकते हैं, अपने अपने अपना मत रख सकते हैं, डिस्कशन हो सकता है उस चीज़ के बारे में। ओपन प्लेटफॉर्म है ये। अब ईमेल क्या होता है, प्राइवेट कॉन्वर्जेशन के लिए, यानी वन ऑन वन होता है, एक ने भेजा दूसरे ने रिसीव किया, फिर उसी पहले वाले को वापस फीडबैक दे दिया। इसमें क्या है, ओपन है, यहाँ पे सभी लोग एक साथ पार्टिसिपेट कर सकते हैं, सभी उसको पढ़ सकते हैं। ई जर्नल्स क्या होते हैं, Electronic Journals, जहाँ पे ई वर्ड आएगा वो क्या है, इलेक्ट्रॉनिक ही है। As are a form of periodical publication that can be access via internet. जैसे हमारे लाइब्रेरीज़ में जर्नल्स आते हैं वैसे ही ये हमें कहाँ पर मिलेंगे, ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में है, हम इसको ऑनलाइन इंटरनेट के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। कुछ जर्नल्स ऐसे होते हैं जो डिजिटल ही होते हैं, यानी वो प्रिंट में आते ही नहीं हैं, और कुछ ऐसे होते हैं जो प्रिंट में भी आते हैं और वो ऑनलाइन यानी डिजिटल फॉर्म में भी अवेलेबल होते हैं। Journals are periodic magazines with many different articles. अब जर्नल्स में क्या नाम है, इसमें फ़र्क क्या है, जर्नल्स आर पीरियोडिक मैगजीन्स, यानी इनकी एक पीरियोडिसिटी होती है, एक स्पेसिफिक टाइम के बाद ही आएंगे, लेकिन विद मेनी डिफरेंट आर्टिकल्स, इसमें क्या है, अलग अलग आर्टिकल्स होंगे, इसमें वैरायटी मिलेगी आपको। Available for download in two formats, PDF या H T M L file. H T M L के बारे में मैंने आपको प्रीवियस क्लासेस में भी बताया है। E journals allow new type of content to be included in journals, like अभी जैसे पिछले वाले में आया था कि हम जब डिजिटल प्लेटफॉर्म पे जाते हैं तो हमारे पास क्या है, वैरायटी बढ़ जाती है थोड़ी सी, हम हमारे पास एक रेस्ट्रिक्शन नहीं रहता है कि हाँ प्रिंट में देना है तो सिर्फ पिक्चर ही ऐड कर सकते हैं। इसमें क्या है, इसमें मूव मूवेबल टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, इसमें हम एनिमेशन दे सकते हैं, इसमें वीडियो ऐड कर सकते हैं, ऑडियो क्लिप ऐड कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। एडवांटेज, अलाउ रिमोट एक्सेस, यानी आप कहीं भी हैं वहाँ से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। बहुत सारे यूज़र्स एक ही साथ इसको यूज़ कर सकते हैं। प्रिंट में एक से दो लोग एक साथ पढ़ेंगे और ऑनलाइन में क्या है, बहुत सारे लोग एक्सेस कर सकते हैं। और ये access twenty four into seven into three sixty five का मतलब है पूरे साल के सातों दिन, मतलब वीक के सातों दिन और ट्वेंटी फोर आवर्स ओपन है ये, आप जब चाहें यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं।
लास्ट है हमारा सब्जेक्ट गेटवे। ये वर्ड सुनने में थोड़ा भारी भरकम लगता है, but it is very easy. Subject gateway is nothing rather than the websites जो कि बहुत ऑथेंटिक होती हैं, जो एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के रिगार्डिंग ही आपको कंटेंट देंगी और वो इवेल्युएटेड होते हैं। मतलब जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स होते हैं वो इवेल्युएट करके चीज़ें यहाँ पर रखते हैं कि हाँ ये ऑथेंटिक है और आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं। आप सर्च करेंगे ऑनलाइन तो आपको बहुत सारे गेटवेज़ के नाम भी मिल जाएंगे जिन्हें आप एक्सेस करके वहाँ का कंटेंट देख सकते हैं। ठीक है, so this was the topic e-publishing and e journals. I hope आप सबको समझ में आया होगा। Thank you.